आपका मेरे की seema's Cooking Vlog में आप सभी का स्वागत है। तो आज की पहले ट्रिक है मेरी, जो गेहूँ पिसाते हैं, आटे का कट्टा जो होता है वही है, जो डोरी अक्सर हमारी खो जाती हैं तो हम बार बार ढूंढते हैं। तो आज हम है ना आपको वही बताएँगे जो परमानेंटली डोरी हमारे कट्टे के अंदर लगी रहे। तो ये मेरे पास है ना गेहूँ का कट्टा है, यो ये मैंने ना अच्छी सी मोटी वाली डोरी ली है, इसमें एक लगाएँगे पहले हम नॉट. तो कट्टे में मैंने हॉल कर दिया है और डोरी को इसमें फिट कर दिया है। तो नोट जो लगाई है वो इसमें हमेशा के लिए डोरी फिट रहेगी, तो हमें ढूँढने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम गेहूँ वगैरह जो पिसाते हैं ना, तो अक्सर हम उनके लिए घर में ढूंढते फिरते हैं कि डोरियाँ हैं कि नहीं। तो मैंने ये परमानेंटली इसमें डोरी फिट कर दी है। तो भाई इसमें डाल दिया हमने गेहूँ और ये डोरी मैंने इसमें नोट बाँध दी है ताकि ये हमारे गेहूँ बिल्कुल नहीं फैलेंगे और इसमें बढ़िया सा आटा पिसाएगा। और आपका आटा पिस किया जाए, आटा के कट्टा को धो के डाल दें, लेकिन आपकी डोरी इसी के अंदर फिट रहेगी क्योंकि इसमें हमने नोट लगा के हॉल करके इसमें परमानेंटली डोरी बाँध दी है। ये आप देख पा रहे हैं, ये बहुत शानदार ट्रिक है आपके लिए, ये बहुत ही यूज़फुल है। अब आपको कहीं भी कुछ भी ढूँढने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें डोरी परमानेंट फिट हो गई है। आपका गेहूँ बिल्कुल भी नहीं फूले, एकदम नहीं फैलेगा। आप इसको कैसे भी रख सकते हैं। दूसरी ट्रिक है मेरी पकौड़ी की। तो ये मैंने ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म किया है। तो ये मेरे पास है ना बेसन का घोल है, इसमें ना मैं बिल्कुल भी खाने सोडे का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि वो कभी कभार नुकसान भी करता है। तो इसमें हमें ना अच्छा सा खोलता सा दो चम्मच के करीब ऑयल डाल देंगे ताकि हमारी पकौड़ियाँ एकदम सॉफ्ट बनती हैं। जो कढ़ी में डालते हैं, रायते में डालते हैं ना, तो बिल्कुल भी अंदर से ये ठोस नहीं होंगी, एकदम सॉफ्ट हो जाएँगी, अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगी। और तीसरी ट्रिप है मेरी मिर्ची। जो मिर्ची को अक्सर हमारी सड़ जाती हैं, क्यों सड़ जाती हैं? क्योंकि हमारी मिर्चियाँ जो डंठल होता है ना, उसकी तरफ से ये सड़ जाती हैं। तो मैं स्टोर करने के लिए इन डंठलों को तोड़ दूँगी ताकि ये हमारी मिर्चियाँ बहुत सुरक्षित रहेंगी। डंठल रहता है तो हमारी मिर्ची जल्दी सड़ जाती है, इसीलिए मैं इनके डंठलों को साफ़ करके इनको आप आठ दस दिन तक के लिए चाहे फ्रिज में रखें, फ्रिज से बाहर रखें, तो ये बहुत सुरक्षित रहती हैं। तो आपको उम्मीद है ये ट्रिक पसंद आई। और अब मेरी एक ट्रिक और है, मेथी। मेथी आया घर में झंझट लाया, अरे यार कौन साफ करे, बहुत ही परेशानी का काम है। मेथी तो सर दर्द करती है, लेकिन अब ये बिल्कुल मेथी सर दर्द नहीं करेगी। मैं एकदम सिंपल सा इसका हल बताऊंगी। ये मैं ना ऊपर से देख लेती हूँ, इसमें कुछ एक्स्ट्रा घास वास तो नहीं है, तो मैंने अच्छे से चेक कर लिया। अब ये ना मैंने नाइफ लिया है, इससे ना मैं पूरे गट्ठे को ही ऐसे काट लूँगी पूरा गट्ठा हमारा हाथों से पकड़ के इसको नाइफ से ना खटा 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 काट दीजिएगा और आपकी मेथी जैसा आप चाहें उतनी बारीक कर सकती हैं। और मैंने ना पूरी मेथी को ऐसे ही काट लिया है। आप देख पा रहे कह रहे होंगे, अरे ऐसे कैसे, ये तो डंडियाँ रह जाती हैं। तो डंडियाँ भी मैं अभी आपको साफ़ करना बताती हूँ कि कैसे इनका डंडियों को साफ़ करते हैं। और मैंने मेथी को अच्छे से नाइफ से निकाले, सारे पत्ते हमारे ना इस गट्ठे में से निकल आए और गट्ठा हमारा वैसे ही वैसा बंधा रखा हुआ है। और ये मेरी मेथी सब साफ़ होगी, थोड़ा सा और रह गया है तो मैं इसको ना फिर से साफ़ कर लूँगी। आप आप देख पा रहे हैं मैंने मेथी को अच्छे से साफ़ कर लिया है। और एक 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 पत्ता दिख रहा है आपको। अब इसकी डंडियाँ कैसे निकालती हूँ तो मैं अभी आपको इसकी डंडियाँ दिखाती हूँ। तो ये डंडी हमारी है ना सारी साफ़ हो जाएँगी इस बास्केट से। तो ये मेरे पास एक बास्केट है जो सब्जियाँ रखते हैं ना हम धो के, बस वही वाली है। अब इसके अंदर मैंने जो कटी हुई मेथी है वो डाल दी है। अब इसको ना जिस तरह हम गेहूँ छानेंगे ना उसी तरह इसको छान लेंगे। जिस तरह आटा छानते हैं, गेहूँ छानते हैं, बस वैसे आप छानते जाएं और आपकी है ना पत्ते पत्ते ऊपर रह जाएंगे। डंठल जो निकलता है ना मेथी का वो इस बर्तन के अंदर सारा चला जाएगा। और थोड़ा बहुत बड़ा भी होता है तो आप हाथों से निकाल लें, लेकिन चोटने का झंझट ख़त्म। जो हम मेथी को साफ़ करते हैं वो वाला बिल्कुल भी टेंशन नहीं है। और आप देख पा रहे हो कि दूसरे बर्तन में कितनी सारी गंदगी आ गई है। और ऐसे ही मैं सारी डंडियों को साफ़ कर लेती हूँ। एकदम है ना सिंपल ट्रिक। तो आपको उम्मीद होगी आपको ये वाला मेरा ट्रिक बहुत पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और मैंने ना पूरी मेथी को साफ़ कर दिया और ये डंठल भी गंदगी पूरी बाहर निकल गई है। और मेथी को एकदम सिंपल ट्रिक है आपको मेथी साफ़ करने की। अब मेरा ये आपको बहुत पसंद आया होगा। अब मेरा एक और ट्रिक है झाड़ू। झाड़ू आता है घर में बहुत सारा झंझट लेके आता है कि भाई झाड़ू आया है और इसकी इतनी डस्ट निकलती है गंदगी, तो लेकिन गाइस अब आज से आपका ये सर दर्द भी ख़त्म। तो आप देख रहे हो ये मैंने एक नया झाड़ू मंगाया है। तो इसमें जो घास भूसा आते हैं वो भूसा सा निकलता है ना, तो उसको कैसे साफ़ करते हैं, इस तरह हम ज़मीन पर इसको रोल रोल कर लेते हैं अच्छे से। इसको मैंने अच्छे से रोल रोल कर लिया है और इसके ना पूरा जितना भी इसका भूसा होता है एक्स्ट्रा वो सब निकल आएगा बाहर। तो आपके घर झाड़ू आए तो आप सर दर्द ना करें, ये झाड़ू आपका एकदम साफ हो जाएगा। बस ज़मीन पे आपको रोल रोल कर देना है और ये आपके पास एक भूसा भूसा निकल जाएगा। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करना। फिर से मिलेंगे।